Hello everyone, welcome back. इस वीडियो में हम बात करेंगे टॉप 5 स्टॉक जो हम रडार में रख सकते हैं आने वाले वीक के लिए, कि जहां पे हमें अच्छा सा ट्रेड मिल सकता है, ब्रेकआउट के पास है या ब्रेकडाउन के पास, उसको हम कैसे ट्रेड कर सकते हैं। उसके पहले हम देख लेंगे कि जो कल का एक्सपायरी है उसका हम एक बार देख लेते हैं इंडेक्स का चार्ट डेली टाइम फ्रेम पे कहीं वहाँ पे किस हिसाब से पैटर्न बन रहा है। फिर चलते हैं हमारे टॉप 5 स्टॉक पे। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। तो कल बैंकेक्स का जो एक्सपायरी है यहाँ पे देखेंगे तो ये इसने ब्रेकडाउन दिया था, वापस ये इसी लेवल के आसपास ये रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। जब तक ये ट्रेंड लाइन के ऊपर नहीं जाता है आपको यहाँ पे एक अच्छा सा शॉर्ट कवरिंग देखने को नहीं मिलेगा। पर अगर इसने वापस इसका लो ब्रेक किया तो यहाँ पे एन पैटर्न बनने का चांस है। तो आपको ध्यान में वही रखना है कि अगर ये यहाँ पे 58,200 के नीचे जितना सस्टेन करेगा ये यहाँ पे वीक रहेगा, 58,000 पहले जाने का कोशिश करेगा और वो ब्रेक किया तो थोड़ा और यहाँ पे 200-300 पॉइंट ऐड कर सकता है। तो उसी हिसाब से इसको देखना। सेकंड है मिड कैप का एक्सपायरी, काफ़ी वोलेटाइल रहता है ये, और रिसेंटली हमने देखा कि ये रिवर्सल आते हैं पर वहाँ से एकदम क्विकली रिबाउंड भी हो जाता है। तो हमें इस पैटर्न में आपको ये देखने को मिल रहा है कि ये पूरा नो ट्रेड जोन में है, क्योंकि यहाँ पे देखेंगे तो नीचे सपोर्ट है 860, ऊपर में 13,060 इसका रेजिस्टेंस है। जिस साइड भी एक बार सस्टेन किया आधा घंटा, वहाँ पे अनदर 100-150 पॉइंट आपको देखने को मिलेगा। तो ऊपर अगर किसी को स्काल्पिंग करना है तो 13,010 के ऊपर 50 पॉइंट मिल सकते हैं, नीचे 12,960 के नीचे और 50 पॉइंट मिल सकते हैं। आपको बेरिश तभी होना है फुल्ली जब 860 के नीचे सस्टेन करे तो एक अच्छा सा ट्रेड मिल सकता है। अब बात करते हैं हमारे स्टॉक के बारे में। लास्ट टाइम हमने डिस्कस किया था एक्सिस बैंक, जो हमने मंडे एक फॉल देखने को मिला था, टारगेट के ऑलमोस्ट पास में पहुंच चुका था। और फिर है सेकंड था क्यूमिन, क्यूमिन ने ब्रेकडाउन दिया है, अभी भी ये हमारे जोन में ही है जब तक इसके ऊपर ये सस्टेन नहीं करता। अगर किसी के पास शॉर्ट है तो अब ये आपका TSL यहाँ पे कर सकते हो इस लेवल के आसपास। GNFC यहाँ पे ब्रेकडाउन के बाद में रिवर्सल आया हुआ है, इसको ध्यान में रखना कि अगर ये वापस यहाँ पे 660 के ऊपर सस्टेन करता है तो एक बार एग्जिट कर जाना चाहिए। यहाँ पे था एक फॉल्स ब्रेकआउट जो हर बार हम क्विकली फॉल करते हैं वो हमको देखने को मिला। तो इन फ्यूचर में अगर कोई भी स्टॉक में अगर ऐसा पैटर्न आपको दिखता है तो आप वहाँ पे इस हिसाब से ट्रेड कर सकते हो। लो को ब्रेक किया तो यहाँ तक एक बार आने का पूरा कोशिश करेगा। इंडिया सीमेंट अभी भी उसने ब्रेकडाउन नहीं दिया है, हमने इसको लास्ट वीक भी कवर किया था कि अगर ये ब्रेकडाउन होता है तो आप इसको शॉर्ट कर सकते हो। तो फिर से इसको ध्यान में रखना, पूरा कंसोलिडेशन हो रहा है तो यहाँ पे एक अच्छा सा ट्रेड मिल सकता है आपको।
तो अभी के जो हमारे नए 5 स्टॉक है तो वो है abfrl। इसको जी में लॉन्ग का भी दिया हुआ है, तो हम उस हिसाब से नहीं देखते, पर हमें क्या देखना है कि अभी ये क्या है कि एक पैटर्न जो है फ्लैग पैटर्न के हिसाब से चल रहा है। दो तरीके से आपको देखना होगा यहाँ पे कि एक तो फ्लैग पैटर्न अगर आप कंसिडर करते हो तो ये नेगेटिव है। सेकंड चीज़ क्या है कि आपका जो सेंट्रल लाइन है वो रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। और एक चीज़ यहाँ पे देखेंगे तो ये डबल टॉप बन रहा है। डबल टॉप यानी कि अगर यहाँ पे आप देखते हैं ये आपका फर्स्ट आ गया और सेकंड आपका बनेगा यहाँ पे, अरे एक मिनट में इसको ओके, तो ये दो हमारा डबल टॉप बन गया। साथ में क्या है यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कि RSI अभी यहाँ पे हमारा नो ट्रेड जोन के अंदर चल रहा है, पर अगर यहाँ पे वापस ये 45 के नीचे सस्टेन करने लगेगा अगर तो आपको यहाँ पे फर्दर गिरावट देखने को मिल सकती है। ये एक ट्वीज़र पॉइंट है। ट्वीज़र में क्या होता है, ज़्यादातर एक रिवर्सल का चांस आपको देखने को मिलता है। जैसे कि यहाँ पे देखेंगे ये रिवर्सल हुआ था, यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ से रिवर्सल हुआ था, तो वापस सपोर्ट के आसपास जाके इसने रिवर्सल किया है। तो इसको अगर आपको ट्रेड करना है तो एक ध्यान में क्या रखना कि अगर ये 350 के ऊपर सस्टेन करता है तो ये अटेम्प्ट करेगा 380 तक का यहाँ पे। पर अगर यहाँ पे कोई रीज़न से वापस इसने 332 के नीचे सस्टेन किया तो ये हायर चांस है कि ये जो अभी ये पैटर्न बन रहा है उसके नीचे ब्रेकडाउन देके यहाँ तक जा सकता है। पहले 295 आएगा, ये इसका सपोर्ट का काम करेगा। सेकंड सपोर्ट जो इसका बनेगा वो बनेगा इस जोन में जहाँ पे इसने ये सपोर्ट लेके यहाँ पे बाउंस दिया था। तो ये दो जोन यहाँ पे बनता है अगर ये ब्रेकडाउन हुआ तो। दोनों लेवल ध्यान में रखना, उस हिसाब से आप ट्रेड कर सकते हो। और हाँ दोस्तों, जो भी मैं यहाँ पे शेयर कर रहा हूँ वो मेरा व्यू है। अगर आपको लग रहा है सही है तो आप आपके हिसाब से स्टडी करना, आपका रिस्क ध्यान में रख के आप उसमें एंटर कर सकते हो। fedralbank काफ़ी अच्छा सा सेटअप बना हुआ है। यहाँ पे क्या है कि आप देखोगे तो पिछले टाइम यहाँ पे पूरा कंसोलिडेशन हुआ था करीबन 10-12 दिन का। एक अटेम्प्ट किया, प्रीवियसली हाई को ब्रेक नहीं किया है। तो अब यहाँ पे आपको अगर एम पैटर्न बनना है तो ये आपका एक नेक लाइन हो जाएगा। फिर से आपने सपोर्ट लिया हुआ है, अब की बार ब्रेकडाउन हुआ तो एक क्विक फॉल आ सकता है। तो ये क्विक फॉल आपको 170 के आसपास लेके जा सकता है। पर अगर यहाँ पे इसी जोन को होल्ड करने के बाद अगर ये वापस में 190 के ऊपर सस्टेन किया तो इस बार ये 206 के ऊपर भी जा सकता है। तब आपका यहाँ पे एक डब्ल्यू पैटर्न बन सकता है। तो पहला आपका जो टारगेट रहेगा वो करीबन यहाँ पे 196 रहेगा, 6 पॉइंट का टारगेट रहेगा यहाँ से जब 190 के ऊपर सस्टेन करेगा। पर इसके बाद में जो ब्रेकआउट होगा वो आपको एक सही यहाँ पे डायरेक्शन दिखा सकता है। पहले यहाँ पे ये आएगा, ये आपका फाइनल है। सेकंड हमारा टारगेट जो बनता है वो 160 के आसपास। इसके नीचे ब्रेकडाउन दिया तो मैं यहाँ पे ये लेवल जो है यहाँ पे जो सपोर्ट लिया था यहाँ तक का एक एक्सपेक्टेशन कर रहा हूँ 167 के आसपास।
फिर है icicibank. Last time हमने डिस्कस किया था कि जब यहाँ पे ये एक रिवर्सल बन रहा था कि जब भी यहाँ पे कोई भी एक बड़ा कैंडल बनता है उसके अंदर कंसोलिडेशन होने के बाद में गैप डाउन ओपन होता है तो एक अच्छा सा रिवर्सल आता है। तो आपको देखने को मिला ट्रेंड लाइन के पास में आके उसने यहाँ पे पूरा कंसोलिडेशन किया 5 दिन। अब इसने फिर से ब्रेकडाउन दिया हुआ है और क्लोजिंग भी कहाँ पे किया है, आपका जो लो था उसके आसपास। फिर से ये लो ब्रेक करता है तो पहले ये यहाँ पे 1200 जाएगा जो एक राउंड फिगर है, उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यूएशन हो सकता है। नेक्स्ट आपका जो सपोर्ट बन रहा है वो ये जोन में जहाँ पे कंसोलिडेशन हुआ था उसका जो हाई है और इसी का यहाँ पे मैच हो रहा है। तो आप क्या करोगे, इस लेवल के आसपास ये आपका 1155 का एक यहाँ पे टारगेट होना चाहिए। नेक्स्ट है हमारा पीएफसी। पीएफसी में ये लेवल में देखेंगे तो इसने 3 टाइम सपोर्ट लिया था, फिर जाके ब्रेकडाउन दिया और ये कैंडल देखेंगे तो ये एक रिवर्सल कंफर्मेशन है, कंफर्म किया, फिर से इसने ब्रेकडाउन दिया, लास्ट का जो सपोर्ट था होल्ड किया, कंसोलिडेशन के बाद में फिर से ब्रेकडाउन। पर ये जो दो कैंडल बना हुआ है, एक ट्वीजर कैंडल, ये एक रिवर्सल पैटर्न होता है, पर इसमें क्या है कि ये प्रीवियसली कोई सपोर्ट के पास में नहीं बना हुआ है। आप देखोगे तो ये एक सेंटर में कहीं बना है। अगर यही चीज़ यहाँ पे बनती तो यहाँ पे हम बाय ले ट्रेड करते, पर जिस हिसाब से यहाँ पे है तो हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा वेट करेंगे कंफर्म करने के लिए। अगर आप वापस 490 के ऊपर सस्टेन करते हो तो एक यहाँ पे अटेम्प्ट बनेगा यहाँ तक के लिए, 540 तक के लिए ये अटेम्प्ट कर सकता है। तब क्या होगा कि आपका ये जो ऊपर का ट्रेंड लाइन बन रहा है यहाँ पे, तो ये यहाँ तक आने का पूरा कोशिश करेगा, जो है 540 के आसपास बैठता है। तो ये एक जोन रहेगा जहाँ पे आपको नोट प्रॉफिट बुक करना है। कब? जब ये 490 के ऊपर सस्टेन करता है। इसके ऊपर मैं अभी इसको रिमूव कर देता हूँ, ठीक, तो क्लियर रहेगा कि इसके ऊपर गया तो हम यहाँ पे लॉन्ग करेंगे, नहीं तो हमारे लिए एक बेस्ट शॉर्ट तो ओपन है ही। इसके नीचे सस्टेन किया, ये लेवल ध्यान में रखना 460, तो फिर से ये नीचे की साइड जा सकता है। जो आपका ये यहाँ पे लो बना था जून का, वहाँ तक के लिए ये ओपन हो जाएगा 397, यानी राउंड फिगर 400 के आसपास भी यहाँ पे जा सकता है। लास्ट स्टॉक है हमारा siemens, काफ़ी अच्छा सा है, फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ है और हायर एंड पे कंसोलिडेशन कर रहा है। ये कि इसका इनसाइड बार कैंडल है जिसका हाई है यहाँ पे 7747, हमने एक बार हाई लगाया था 7780, पर क्लोज हुआ है प्रीवियसली जो मदर बार कैंडल है उसी के आसपास। इसमें आपको लॉन्ग बने रह सकते हो जब तक ये यहाँ पे 7670 के ऊपर है, यहाँ से भी करीबन 70 पॉइंट नीचे। तो अगर हमने वापस यहाँ पे और 7760 के ऊपर सस्टेन किया तो एक अच्छा सा ट्रेड ऊपर की साइड आपको मिल सकता है। तो पहला तो आपका जो टारगेट रहना चाहिए वो यहाँ पे 300 पॉइंट आना चाहिए।
यानी 300 अगर काउंट करो तो राउंड फिगर 8000 के आसपास। तो ये आपका 8000 के आसपास यहाँ पे एक बार जा सकता है। तो इस ट्रेड के लिए आप कर सकते हो, 300 पॉइंट ट्रेड आपको मिलेगा, तो यानी कि 5-6% के आसपास आपको मूव मिल सकता है। ये नेगेटिव कब होगा और शार्प डिक्लाइन कब आएगी कि अगर यहाँ पे ये लो को ब्रेक करता है, 7360 को ब्रेक कर दिया तो एक शार्प आपको डिक्लाइन मिल सकती है जो लेके जाएगी 6000 के आसपास। तो ये हमारे आज के 5 स्टॉक थे और अच्छे लगा है तो दोस्तों प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। मैं ऐसे ही वीकली आपको स्टॉक अपडेट करता रहूँगा। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो में। Take care, bye bye.